नमस्कार, apka akhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। अरविंद केजरीवाल दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के सर्वेसर्वा भाग रहे हैं, लेकिन swati maliwal का मुद्दा उनका पीछा नहीं छोड़ रहा है और वो इस मुद्दे पर इतनी बुरी तरह से घिर गए हैं कि उनका चेहरा आजकल आप देखिए तो लगता है जैसे कहीं से मार खा के आए, इस तरह से पिटा हुआ चेहरा नज़र आता है। आज वो लखनऊ में थे अखिलेश यादव के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए, रात में ही पहुंच गए थे। अब वो बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना जैसा मामला है। उत्तर प्रदेश में आम आदमी पार्टी का कुछ लेना देना नहीं। अखिलेश यादव और कांग्रेस पार्टी ने दया करके भी एक सीट नहीं दी, लोकसभा की एक भी सीट आम आदमी पार्टी के लिए नहीं छोड़ी। बहुत कोशिश की संजय सिंह ने विधानसभा चुनाव के समय, कहने के लिए भी सांकेतिक रूप से भी एक विधानसभा की सीट आम आदमी पार्टी को 2022 के विधानसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी ने नहीं दिया, लेकिन अखिलेश यादव के साथ ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस करने पहुंच गए। सवाल यह है कि अरविंद केजरीवाल के लखनऊ में या उत्तर प्रदेश में जाने से किस सीट पर क्या असर पड़ने वाला है, इंडी अलायंस को कौन सा फ़ायदा होने वाला है या आम आदमी पार्टी को कौन सा फ़ायदा होने वाला है। चुनाव जो है वो सातवें चरण के लिए मतदान का समय बीत गया है और चुनाव प्रचार अपने चरम पर है। दिल्ली में चुनाव है, 25 तारीख को मतदान है, 1 जून को पंजाब में मतदान है, जहां आम आदमी पार्टी की प्रेजेंस है बहुत अच्छी खासी विधानसभा में, खास तौर से लोकसभा में नहीं है। दिल्ली में एक भी सीट नहीं है, पंजाब में एक सीट थी, वो भी सांसद था उनका, वो बीजेपी में आ गया। दिल्ली और पंजाब में सघन चुनाव प्रचार, इसी चुनाव प्रचार के लिए उनको सुप्रीम कोर्ट से अंतरिम जमानत मिली है। तो दिल्ली और पंजाब में चुनाव प्रचार करने की बजाय जहां उनकी पार्टी का आधार है, और एक सीट वो हरियाणा में भी लड़ रहे हैं, कांग्रेस पार्टी ने दी है गठबंधन में, तो उस पर प्रचार करने की बजाय वो उत्तर प्रदेश में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। दरअसल वो दिल्ली से ऐसा लगता है कि भाग रहे हैं। ये हाल तब है उनका जब swati maliwal दिल्ली पुलिस की पीसीआर को कॉल करने के बाद मुख्यमंत्री के सरकारी आवास से उन्होंने जो कॉल की थी उसके बाद से चुप हैं। उन्हें मनाने की कोशिशें लगातार हो रही हैं। बुधवार को संजय सिंह उनके घर गए और वंदना जो दिल्ली महिला आयोग की सदस्य हैं उनको साथ लेकर गए। क्यों गए, वहाँ क्या बातचीत हुई, swati maliwal उनसे मिली भी कि नहीं, ये इस बारे में कुछ पता नहीं। लेकिन swati maliwal को मनाने की, चुप कराने की लगातार कोशिश हो रही है।
और ये मुद्दा जो है उसको अरविंद केजरीवाल एक तरह से कहें तो उनके रवैये के कारण और ज़्यादा ये मुद्दा बढ़ रहा है और आगे बढ़ने वाला है। वो लखनऊ पहुंचे तो उनके साथ वो विभव कुमार थे, जिनके बारे में स्वाति मालीवाल ने कहा कि अरविंद केजरीवाल के कहने पर उन्होंने उनके साथ मारपीट की और संजय सिंह ने इस बात को स्वीकार किया कि स्वाति मालीवाल के साथ विभव कुमार ने बदसलूकी की, बदतमीजी की, वो माफ़ी के लायक नहीं है। अरविंद केजरीवाल ने उसका संज्ञान ले लिया है और वो एक्शन लेंगे। क्या गजब एक्शन लिया अरविंद केजरीवाल ने। ऐसा एक्शन लिया कि उनको साथ लेकर लखनऊ घूम रहे थे। लखनऊ में वो एयरपोर्ट पर उनके साथ दिखाई दिए, जहां प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी समाजवादी पार्टी के दफ्तर में, वहां दिखाई दिए। तो विभव कुमार के खिलाफ अरविंद केजरीवाल कोई एक्शन नहीं लेने वाले, क्योंकि विभव कुमार को भी बहुत कुछ पता है। असल में अरविंद केजरीवाल की समस्या यही है, उनके जितने राजदार थे वो सब उनको एक तरह से उनको एक तरह से धमकी देने वाली स्थिति में है। अरविंद केजरीवाल, फिर कह रहा हूं कि एक ज्वालामुखी के दहाने पर बैठे हुए हैं और वो ज्वालामुखी कभी भी फट सकता है। कोई भी उनके जितने करीबी हैं उनमें से कोई भी, किसी ने भी मुंह खोल दिया तो अरविंद केजरीवाल की राजनीति आप समझिए उसी दिन ख़त्म हो जाएगी, वरना उनकी राजनीति तो ख़त्म हो ही रही है। शराब घोटाले में जिस तरह के उन पर आरोप हैं, उसके बाद जिस तरह की सबूत पेश किए हैं ईडी ने, वो उनको सुप्रीम कोर्ट से फौरी राहत भले मिल गई हो चुनाव प्रचार के लिए, लेकिन ईडी का केस बहुत मजबूत है। और ईडी ने अभी दो दिन पहले हाई कोर्ट में ये कहा कि वो आम आदमी पार्टी को भी इसमें पार्टी बनाने जा रही है, उसके खिलाफ भी चार्जशीट फाइल करेगी। आम आदमी पार्टी को इसमें जो है अभियुक्त बनाने का मतलब, आरोपी बनाने का मतलब है कि आम आदमी पार्टी का हमेशा के लिए समापन। अगर ईडी अपना केस साबित करने में सफल होती है तो आम आदमी पार्टी का रजिस्ट्रेशन जो चुनाव आयोग में है वो रद्द हो सकता है, उसका चुनाव चिन्ह जब्त हो सकता है। लेकिन ये अभी अंदाजे हैं, इसलिए कि जब तक ये मामला अदालत में साबित नहीं होता तब तक इसके बारे में बहुत निश्चयात्मक रूप से कुछ कहना मुश्किल है, लेकिन इसकी संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। तो अरविंद केजरीवाल, सवाल फिर से है वही, दो प्रश्न हैं बल्कि, अरविंद केजरीवाल स्वाति मालीवाल से क्यों डरे हुए हैं और स्वाति मालीवाल क्यों चुप्पी साधे हुए हैं? महिलाओं के मुद्दे पर पिछले जो है नौ दस साल से इतनी मुखर रही स्वाति मालीवाल अपने ऊपर हुए अत्याचार के बारे में बोलने से क्यों डर रही हैं या क्यों हिचक रही हैं? कोई तो मामला होगा, कोई तो कारण होगा। संजय सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि विभव कुमार के खिलाफ सख्त एक्शन होगा, तो क्या एक्शन हुआ ये तो मैंने आपको बता दिया। उनको साथ लेकर अरविंद केजरीवाल घूम रहे हैं। तो अरविंद केजरीवाल की राजनीति को आप समझिए, उनके पास इस मुद्दे से भागने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है। उनको इस बात का डर दिन रात सता रहा है कि अगर swati maliwal ने मुंह खोल दिया तो उनका क्या होगा। और swati maliwal का मुद्दा जो है इतनी आसानी से दबने वाला नहीं है, क्योंकि पीसीआर में उनकी कॉल जो है वो रिकॉर्ड हो गई है। पुलिस इस मामले में तब तक एफआईआर फाइल नहीं कर सकती जब तक swati maliwal लिखित में शिकायत न दे। तो अभी फ़िलहाल एफआईआर से अरविंद केजरीवाल बचे हुए हैं, लेकिन उनसे सवाल तो पूछे जाएंगे। जहां जाएंगे अब यही सवाल पूछा जाएगा। उनका पूरा चुनाव प्रचार जो है अब swati maliwal और विभव कुमार के बारे में सवालों को लेकर केंद्रित हो जाएगा। लखनऊ की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी पूछा गया उनसे सवाल कि भाई आपको क्या कहना है swati maliwal के मुद्दे पर और विभव कुमार के मुद्दे पर, तो वो कुछ बोले नहीं। संजय सिंह ने माइक ले लिया और उन्होंने जो है जो पिछले छः महीने एक साल से बोल रहे हैं वही सब बातें दोहराई कि मणिपुर में ये हुआ, महिला पहलवानों के साथ ये हुआ, उस पर प्रधानमंत्री चुप क्यों हैं। सवाल ये है कि swati maliwal के मुद्दे पर जिसको आपने स्वीकार किया है कि मुख्यमंत्री के आवास में ऐसा हुआ है, उस पर मुख्यमंत्री चुप क्यों हैं? क्यों आपको जवाब देना पड़ रहा है? क्यों आपको कवर फायर करना पड़ रहा है? क्यों अरविंद केजरीवाल जो हर मुद्दे पर बड़े मुखर रहते हैं, बड़े जल्दी प्रतिक्रिया देते हैं, इस मुद्दे पर चुप हैं? और उनका जो, उनकी जो भाव भंगिमा थी वो आप देखते तो आपको समझ में आता कि जैसे कोई चोरी करते हुए पकड़ा गया हो, उसके चेहरे पर जिस तरह के भाव होते हैं उस तरह का भाव जो है अरविंद केजरीवाल के चेहरे पर था। वो जो आत्मविश्वास उनकी बातों से झलकता था, उनके रवैये से झलकता था, वो पूरी तरह से गायब था। और इस मुद्दे पर एक तरह से डिफेंसिव थे अखिलेश यादव भी। उन्होंने और भी बहुत सारे मुद्दे हैं, इस मुद्दे को छोड़िए, तो उनके पास भी इसका कोई जवाब नहीं था। उन्होंने एक बार भी नहीं कहा कि हाँ इस मुद्दे पर जो है स्पष्टीकरण देना चाहिए अरविंद केजरीवाल को, या ये मुद्दा जो हुआ swati maliwal के साथ वो गलत है, उसकी हम निंदा करते हैं। ये भी अखिलेश यादव बोल नहीं पाए। वो अखिलेश यादव जिनका अरविंद केजरीवाल से जिनको कुछ नहीं मिलना है, एक वोट उत्तर प्रदेश में अरविंद केजरीवाल के कहने से अखिलेश यादव को नहीं मिलने वाला है। फिर भी ये किस तरह का गठबंधन है, किसको बचाने का, किस तरह की शक्तियों को बचाने का गठबंधन है? तो कुल मिलाकर अब मामला अटक गया है दो लोगों पर, एक अरविंद केजरीवाल कि वो चुप्पी तोड़े और दूसरा swati maliwal। swati maliwal चुप्पी अगर तोड़ेंगी तो मेरा मानना है कि भूचाल आएगा।
और उस भूचाल से अरविंद केजरीवाल अछूते रह जाएं ये संभव ही नहीं है। तो इसलिए संजय सिंह उनको बचाने की कोशिश कर रहे हैं। स्वाति मालीवाल का सवाल आता है तो जवाब देने के लिए संजय सिंह सामने आते हैं। और आप याद रखिए, अभी तक आम आदमी पार्टी के किसी राज्यसभा सदस्य ने, किसी और नेता ने इस मुद्दे पर एक भी शब्द नहीं बोला है, न तो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के समर्थन में और न ही स्वाति मालीवाल के समर्थन में। तो आम आदमी पार्टी के अंदर ये जो चुप्पी है, ये अरविंद केजरीवाल को ज़्यादा डराने वाली है। हर छोटे बड़े मुद्दे पर केजरीवाल के समर्थन में खड़े होने वाले, नारा लगाने वाले आम आदमी पार्टी के नेता और कार्यकर्ता इस मुद्दे पर चुप क्यों हैं? क्योंकि सबको सच्चाई पता है, सबको मालूम है कि अगर वो बोलेंगे तो उन्हें झूठ बोलना पड़ेगा, और वो अरविंद केजरीवाल के लिए हमेशा झूठ बोलने को भी तैयार रहते हैं। इस मामले में क्यों चुप हैं? ये सवाल उठाता है कि आम आदमी पार्टी के अंदर बहुत कुछ चल रहा है, लावा दहक रहा है, किसी भी समय ज्वालामुखी फटेगा, इसका इंतज़ार कीजिए। लेकिन ये आप मानकर चलिए कि अरविंद केजरीवाल इस मुद्दे पर बहुत बुरी तरह से घिर गए हैं और बड़े गलत समय पर घिर गए हैं। जब चुनाव प्रचार अपने पीक पर है, जब दिल्ली और पंजाब में मतदान होना अभी बाकी है, ऐसे समय में अब वो पंजाब जाएंगे, वहाँ उनसे पूछा जाएगा, वो हरियाणा जाएंगे, वहाँ भी इस मुद्दे पर उनसे पूछा जाएगा और उनके पास कोई जवाब नहीं होगा। तो पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो सिमट कर स्वाति मालीवाल के मुद्दे तक रह जाएगी, जो लखनऊ में हुआ। लखनऊ में भी आप देखिए, इंडी अलायंस जो गठबंधन के साथी हैं, उनमें आपस में ही एक राय नहीं है। अखिलेश यादव 140 से ज़्यादा सीटें देने को तैयार नहीं है और अरविंद केजरीवाल कह रहे हैं कि 230 से ज़्यादा सीटें नहीं आएंगी। तो इंडी अलायंस के गठबंधन के साथियों में इस बात पर भी एका नहीं है वो बीजेपी के बारे में एक राय में बोल सकें कि उसकी इतनी सीटें उनकी नज़र में आने वाली हैं। हालांकि उनका जो कहना है वो सच्चाई से बहुत दूर है। जिस तरह से अखिलेश यादव ने कहा कि वो 80 में से उन्यासी यानी 79 सीटें जीतने वाले हैं आउट ऑफ 80, तो अतिशयोक्ति के लिए छोटा शब्द नज़र आता है। तो इस तरह की बातें जब तक रिजल्ट नहीं आता 4 जून को, तब तक बोल सकते हैं। और आपको याद दिला दें, अगर आप पिछले बयान याद करें अखिलेश यादव के और चाहे राहुल गांधी के या इंडी अलायंस के दूसरे पार्टनर्स के, तो 2019 में भी ऐसी ही बातें बोली जाती थी कि बीजेपी 200 पार नहीं कर पाएगी, कोई बोलता था 220 से ऊपर नहीं आएगी, कोई बोलता था कि जो उस समय यूपीए था कि यूपीए की सरकार बनेगी। उत्तर प्रदेश में तो गठबंधन था, मायावती और आरएलडी का और सपा का, तीनों का गठबंधन था और वो मानकर चल रहे थे कि 60 से ज़्यादा सीटें आने जा रही हैं। आई कुल जो है 15, एक कांग्रेस को मिली, 10 मायावती को मिली।
और पाँच जो है समाजवादी पार्टी को मिली। उस गठबंधन के बावजूद समाजवादी पार्टी पाँच सीटों से आगे नहीं बढ़ पाई। कांग्रेस उस गठबंधन में शामिल नहीं थी, इसलिए मैंने पंद्रह की बात कही। पंद्रह इन दो पार्टियों को मिली, आरएलडी को एक भी सीट नहीं मिली। तो उस गठबंधन के बावजूद, जो गठबंधन सामाजिक दृष्टि से देखें तो बहुत मजबूत गठबंधन था, उसके बावजूद अगर अखिलेश यादव 2014 की अपनी जो टैली है उसमें कुछ सुधार नहीं कर पाए तो अब वो गठबंधन भी नहीं है। अब उनके साथ जो विधानसभा चुनाव के समय सामाजिक समीकरण था वो भी नहीं है। और ये लोकसभा का चुनाव है, ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का चुनाव है, तो इसलिए अखिलेश यादव के लिए सबसे ज़्यादा मुश्किल मेरा मानना है कि जो चार चुनाव वो हारे हैं 2014 से, 2024 का चुनाव उनके लिए उन सबसे ज़्यादा चुनौतीपूर्ण और उन सबसे ज़्यादा संकट वाला चुनाव है। पांचवां चुनाव लगातार हारने जा रहे हैं, लेकिन सवाल ये है कि क्या परिवार के लोगों को जिता पाएंगे? क्या अरविंद केजरीवाल को इसलिए बुलाया था कि वो कुछ मदद कर सकते हैं? मुझे नहीं लगता कि उत्तर प्रदेश में अरविंद केजरीवाल की कोई हैसियत है। वो विधानसभा का चुनाव भी उनकी पार्टी लड़ चुकी है, उनकी पार्टी जो है स्थानीय निकाय का और पंचायत का भी चुनाव लड़ चुकी है, कोई सफलता दूर दूर तक नहीं मिली। तो उत्तर प्रदेश के लोग पहले ही आम आदमी पार्टी को और अरविंद केजरीवाल को रिजेक्ट कर चुके हैं। 2014 में वो बनारस से भी प्रधानमंत्री नरेंद्र, उस समय प्रधानमंत्री नहीं थे, प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार थे, उनके खिलाफ चुनाव लड़ चुके हैं। उसके बाद लौटकर बनारस आने की उनकी हिम्मत नहीं हुई। उस समय बड़ी-बड़ी घोषणाएं की थी, यहीं कुटिया बनवाऊंगा, यहीं रहूँगा, वो सब बातें हवा हवाई, जिस तरह के उनके दावे होते हैं अलग-अलग समय पर अलग-अलग दावे, जिनका कभी वो पालन नहीं करते, जिन पर वो कभी चलते नहीं, तो इस तरह के दावे अरविंद केजरीवाल हवाई करते रहते हैं। वही हवाई दावा करने के लिए लखनऊ पहुंचे थे, ये बताने के लिए कि बीजेपी की 230 सीटें आएंगी, उनकी अपनी कितनी आएंगी। जो वो पंजाब, हरियाणा और, और दिल्ली में और गुजरात में दो सीटें लड़ रहे हैं और उसमें से उनकी कितनी आएंगी, इसके बारे में उन्होंने कुछ नहीं कहा। तो जिसे अपनी खबर नहीं है वो दूसरों की खबर बताने की कोशिश कर रहा है, दूसरों के बारे में भविष्यवक्ता बनने की कोशिश कर रहा है। अरविंद केजरीवाल को स्वाति मालीवाल ने बुरी तरह से फंसा दिया है। उनकी पूरी राजनीति पर एक प्रश्नवाचक चिन्ह लगा दिया कि अरविंद केजरीवाल के ऐसे राज हैं जिनकी वजह से वो डर रहे हैं। डर के मारे ही स्वाति मालीवाल पर लगातार दबाव बनाया जा रहा है चुप रहने का। कब तक चुप रहेंगी ये तो स्वाति मालीवाल ही बता सकती हैं, लेकिन लगता नहीं कि वो बहुत ज़्यादा समय तक चुप रहेंगी। मुझे लगता है कि दोनों पक्षों की ओर से 25 मई का इंतज़ार किया जा रहा है। 25 मई को मतदान होना है दिल्ली में, वैसे 1 जून को मतदान होना है पंजाब में, तो हो सकता है 1 जून तक इंतज़ार किया जाए, लेकिन उसके बाद ये मुद्दा और बड़ा बनने वाला है, इसमें मुझे कोई शक नहीं है।
तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।